हेलो दोस्तों, Raushan Gupta official YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त रोशन। दोस्तों, पिछला नौ वीडियो जो है अमीन से रिलेटेड मैं बनाया हूं, जिसमें आपका पांच वीडियो जो होगा प्रैक्टिस सेट है और चार वीडियो जो होगा वो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। तो ये जो था ये यूनिक पब्लिकेशन का बुक था जिससे मैं क्वेश्चन लिया था सारा, और अब जो है एक नया पब्लिकेशन का बुक है उससे मैं ले रहा हूँ। ठीक है, ये प्रैक्टिस सेट जो है उसी बुक का पहला प्रैक्टिस सेट है। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सेम टू सेम था, तो मैं प्रैक्टिस सेट शुरू करूंगा। तो उस जो नया बुक है उससे देखेंगे, फिर मैं और भी बुक देखूंगा, इससे भी अच्छा बुक देखूंगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले दोस्तों वीडियो लाइक जरूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा, और अभी तक जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नए हैं मेरे चैनल पे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको अपडेट आएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं और क्वेश्चन देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन इस सेट में है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा जोड़ा सही नहीं है? कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर दीजिए। तो चैट बॉक्स में आप लोग कमेंट कीजिए। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, क्योंकि तृतीय योजना जो था 1961 से 1966 के बीच था। ठीक है, 1966 से इकहत्तर के बीच नहीं था, 1961 से छियासठ के बीच था। तो ये जो है सही नहीं है, मतलब ये ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बिरजू महाराज जो है प्रख्यात है, किस लिए प्रख्यात है? बिरजू महाराज जो है किस फील्ड से रिलेटेड है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन इस तरह से दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर डी, कथक के लिए फेमस है। बिरजू महाराज जो है कथक के लिए फेमस है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा स्थान जो है भारतीय फुटबॉल का जो है मक्का माना जाता है? कौन सा स्थान जो है भारतीय फुटबॉल का जो है मक्का माना जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन इस तरह से दिए हुए हैं, आपको सही आंसर अब आपको बताना है। इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कोलकाता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है इसकी स्थापना किसने की थी? विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो है किसने की थी? तो यहाँ पे चार ऑप्शन देखिए इस तरह से दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। तो चैट बॉक्स में फटाफट आप लोग आंसर बताइए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, धर्मपाल ने जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से जो है किसको प्रशांत महासागर की पार सड़क, प्रशांत महासागर की पार सड़क कहा जाता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर इसका क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, फिजी। ठीक है, फिजी जो है वो प्रशांत महासागर की पार की सड़क उसको बोला जाता है, फिजी को।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के कितने राज्यों से जो है समुद्र तटरेखा संलग्न है? भारत के कितने राज्यों से जो है समुद्र रेखा जो है वो मिलती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन इस तरह से दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नौ नौ राज्यों से समुद्र तटरेखा जो है मिलती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में पनडुब्बी में जल यात्रा करने वाले पहले राष्ट्रपति कौन थे? भारत में जो है पनडुब्बी में जल यात्रा करने वाले पहले राष्ट्रपति कौन थे? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर होगा option number B, doctor APJ Abdul Kalam. Doctor APJ Abdul Kalam इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, if cricket is religion Sachin is God. ठीक है, if cricket is religion Sachin is God नामक पुस्तक के लेखक जो है कौन है? ठीक है, इस पुस्तक के लेखक जो है कौन है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, विजय संथानम और श्याम बाला सुब्रमण्यम जो है ये दोनों ने मिलकर जो है ये किताब लिखी है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पार्लियामेंट्री सिस्टम में कार्यकारिणी किसके प्रति जिम्मेदार होते हैं? पार्लियामेंट्री सिस्टम में जो है कार्यकारिणी किसके प्रति जिम्मेदार होते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन इस तरह से दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, लोकसभा के प्रति जो है जिम्मेदार होते हैं ये। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भूमंडलीय पवन क्या होते हैं? भूमंडलीय पवन जो है वो क्या होते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। भूमंडलीय पवन जो है इसका ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, दिन और रात के अनुसार जो है अपनी दिशा बदलती है। भूमंडलीय पवन जो है दिन और रात के अनुसार जो है अपनी दिशा बदलती है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में कौन क्षेत्रफल से सबसे बड़ी झील है? निम्नलिखित में कौन जो है क्षेत्रफल में जो है सबसे बड़ी झील है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सुपीरियर झील जो है क्षेत्रफल में सबसे बड़ी झील है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जब नदी समुद्र से मिलती है तो यह वी आकार के मुख को प्रदर्शित करती है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर क्या बोलेंगे इसको? इसको बोलेंगे ऑप्शन नंबर डी, इसका सही आंसर होगा जलप्रपात बोलेंगे उसको, जलप्रपात। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पृथ्वी की परिधि लगभग कितनी है? पृथ्वी की परिधि जो है लगभग कितनी है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। तो पृथ्वी की परिधि लगभग जो है चालीस हजार किलोमीटर है। ठीक है, चालीस हजार किलोमीटर।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा राज्य जो है ऊनी कपड़ों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? कौन सा राज्य जो है ऊनी कपड़ों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, आपको सही आंसर बताना है। तो सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, पंजाब। ठीक है, पंजाब राज्य जो है सबसे बड़ा ऊनी कपड़ों का उत्पादक राज्य है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा लकड़ी जो है कोयले के में जो परिवर्तन की प्रथम अवस्था को प्रदर्शित करता है? कौन सा लकड़ी जो है कोयले में परिवर्तन की प्रथम अवस्था को प्रदर्शित करता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर होगा option number B, peat type का जो कोयला है वो कोयले की प्रथम प्रारंभिक अवस्था को दर्शाता है। इसमें जो कार्बन की मात्रा जो होती है वो कम होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने वो उपन्यास लिखा जिस पर जो है चलचित्र स्लम डॉग मिलियनेयर जो है का निर्माण हुआ? एक मूवी था स्लम डॉग मिलियनेयर जो है वो किसके उपन्यास पे बनाया गया था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विकास स्वरूप के जो उपन्यास थे उस पे जो है स्लम डॉग मिलियनेयर मूवी का निर्माण किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसकी आत्मकथा जो है मे, मेरा देश मेरा जीवन, माय कंट्री माय लाइफ जो है ये बुक लिखा है। आत्मकथा जो है ये बुक है, किसका, किसका बुक है ये, किसके जीवन पे है? तो ये चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आडवाणी के जीवनी पे है ये। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन जो है ये कब प्रारंभ हुआ? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 1942 में जो है भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ट्रायल जिसमें पूर्व नाजी नेता जो है दोषी करार दिए गए वो थी, कौन सा अंतर्राष्ट्रीय ट्रायल था? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है, जिसमें पूर्व नाजी नेता सब जो है उसको आपको अंतर्राष्ट्रीय उस ट्रायल्स का नाम बताना है जिसमें जो है दोषी करार दिया गया था। तो ये चार ऑप्शन दिया, सही आंसर क्या होगा इसका? इसका सही आंसर होगा option number A, Nuremberg trials, Nuremberg trials. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में शाहजहां ने कहां से अपनी राजधानी दिल्ली स्थानांतरित की थी? सोलह सौ उनचालीस ईस्वी में जो है शाहजहां ने अपनी राजधानी दिल्ली से दिल्ली जो है स्थानांतरित की थी कहां से? ठीक है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर क्या है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बंगाल से। बंगाल से राजधानी शिफ्ट करके दिल्ली ले गया गया था सोलह सौ उनचालीस में शाहजहां ने।
अगला क्वेश्चन है शंघाई सहयोग संगठन, ठीक है, कि अजूबों की लिस्ट में जो है किस भारतीय स्मारक को शामिल किया गया है। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। एससीओ बहुत फेमस अभी न्यूज में आ रहा है, इसमें जो है शंघाई सहयोग संगठन ने जो है अजूबों की लिस्ट जारी की है, जिसमें आठ अजूबा शामिल है। तो उसमें जो है किस भारतीय स्मारक को जो है शामिल किया गया है, तो क्या होगा यहाँ पे भारत से कौन सा अजूबा लिया गया है, तो इसका होगा option number A, Statue of Unity. Statue of Unity जो है इसको शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म ने जो है फेक न्यूज को रोकने के लिए टिप लाइन नामक फीचर लॉन्च किया है? टिप लाइन, टिप लाइन नामक फीचर कौन सा सोशल नेटवर्किंग साइट जो है उन्होंने लॉन्च किया है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, व्हाट्सएप, ठीक है, व्हाट्सएप। अगला क्वेश्चन है, भारत ने एंटी सैटेलाइट मिसाइल का जो है सफल परीक्षण किया, इस मिशन को जो है क्या नाम दिया गया था? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर क्या होगा इसका? सही आंसर होगा option number B, mission Shakti, ठीक है, मिशन शक्ति। दोस्तों जो मैं अभी प्रैक्टिस सेट ले रहा हूं उसमें बहुत पुराना करंट अफेयर दिया हुआ था, तो मैंने उसको हटा के जो है रिसेंट जो करंट अफेयर है वो मैं ऐड किया हूं इसमें। और बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे जो जरूरत नहीं था उसमें देने के लिए, मैथ में भी बहुत सारे क्वेश्चन है जिसको मैंने हटा दिया है, ठीक है। तो आप लोग यदि ये बुक लेंगे तो आपको वो सब क्वेश्चन में जो सेट में बता रहा हूँ वो नहीं मिलेगा, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा और भी सेट देखने का, इससे भी अच्छा कोई सेट मिलता है तो मैं वो भी लेके आऊंगा। और मैं मार्केट में इंग्लिश सेट के लिए बहुत लोग बोल रहे हैं इंग्लिश में क्वेश्चन देने के लिए, तो इंग्लिश में भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कोई सेट मिल, मेरे को मिल जाए तो मैं वो सेट लेके आऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। फीफा कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाले पहले भारतीय कौन बने? फीफा कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाले पहले भारतीय कौन बने? थे यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा option number B, Praful Patel. Praful Patel जो है ये फीफा कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाले पहले भारतीय जो है ये बने हैं, प्रफुल्ल पटेल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्लेयर पोलोसेक पुरुषों के एक दिवसीय मैच में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर बनी है, वे किस देश से हैं? ठीक है, पहली अंपायर बनी है महिला अंपायर जो है वो पुरुषों के मैच में जो है अंपायरिंग करेगी, तो वो उसका नाम है क्लेयर पोलोसेक, तो वो किस देश की है ये पूछा जा रहा है। तो चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया की है वो, ऑस्ट्रेलिया।
अगला क्वेश्चन है politics of Jugaad the coalition handbook, ये पुस्तक जो है इसके लेखक कौन है? ठीक है, politics of Jugaad the coalition handbook जो है ये पुस्तक का नाम है, ये किसने लिखा है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर होगा option number B, Saba Naqvi. Saba Naqvi ने ये बुक लिखा है, ये एक पत्रकार हैं, ठीक है, एक पत्रकार भी हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी किए जाने वाले 20 रुपये के नो, नए नोट में जो है कौन सा ऐतिहासिक स्थल स्थान का चित्र है उस पे? ठीक है, 20 रुपया का नया नोट जारी हुआ है भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा, उस पे कौन सा जो है ऐतिहासिक स्थान का चित्र है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, एलोरा की गुफा। अगला क्वेश्चन है, किस देश के वैज्ञानिक ने जो है त्वचा कैंसर का पता लगाने के लिए जो है विशेष माइक्रोस्कोप का जो है निर्माण किया है? किस देश के वैज्ञानिक ने जो है त्वचा कैंसर का पता लगाने के लिए जो है विशेष माइक्रोस्कोप का निर्माण किया है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कनाडा के वैज्ञानिक ने विशेष तरह का माइक्रोस्कोप बनाया है जिससे त्वचा का कैंसर का पता लगाया जा सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 2023 में जो है एशियाई कप फुटबॉल का जो है टूर्नामेंट का आयोजन किस देश में किया जाएगा? कौन सा देश में जो है 2023 का एशियाई कप फुटबॉल का टूर्नामेंट किया जाएगा? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, चीन में होगा। ठीक है, चीन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस राज्य की जो है स्वीटी कुमारी को international young player of the year का अवार्ड मिला है? किस राज्य की है स्वीटी कुमारी जिसको जो है international young player of the year का अवार्ड मिला है? ये चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बिहार की हैं। ठीक है, स्वीटी कुमारी, जिनको जो है international young player of the year का अवार्ड मिला है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। साबुन बनाने की प्रक्रिया को जो है क्या बोलेंगे? साबुन बनाने की प्रक्रिया को क्या बोलेंगे? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, उसको साबुनीकरण बोलते हैं। साबुन बनाने की प्रक्रिया को साबुनीकरण बोलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रक्त का थक्का जो जमने में कौन सा अवयव मदद करता है? रक्त का थक्का जमने में जो है इनमें से कौन सा अवयव मदद करता है? तो चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है।
तो इसका सही आंसर होगा option number C, vitamin K. Vitamin K जो है रक्त का थक्का जमने में मदद करता है। अगला क्वेश्चन है, दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल से संबंधित है, किससे संबंधित है? चार ऑप्शन दिया हुआ सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कूलम के नियम से संबंधित है। दो विद्युत आवेशों के बीच लगने वाले बल जो है ये कूलम के नियम से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में सबसे भारी धातु जो है कौन है? सबसे भारी धातु, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यूरेनियम जो है सबसे भारी धातु है निम्नलिखित में से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है। स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए जो है क्या बढ़ाई जाती है? यहाँ पे चार ऑप्शन इस तरह से दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कार्बन की मात्रा बढ़ाते हैं। स्टील की कठोरता बढ़ाने के लिए जो है कार्बन की मात्रा बढ़ाते हैं। अगला क्वेश्चन है, बॉक्साइट अयस्क से जो है किस धातु की प्राप्ति होती है? बॉक्साइट जो है उससे कौन सा धातु निकाला जाता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। बॉक्साइट से आपको एल्युमिनियम निकाला जाता है, एल्यूमिनियम, ठीक है, एल्यूमिनियम निकाला जाता है। अगला क्वेश्चन है, रोटी चबाने पर मीठा क्यों लगता है? रोटी चबाने पे मीठा क्यों लगता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कार्बोहाइड्रेट जो है शक्कर में परिवर्तित हो जाता है। कार्बोहाइड्रेट जो है शक्कर में परिवर्तित हो जाता है, इसलिए रोटी चबाने पे मीठा लगता है। अगला क्वेश्चन है, गाय की गर्भ अवधि जो है वो क्या है? गाय की गर्भ अवधि जो है क्या है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 274 से 280 दिन है, 274 से 280 दिन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कार की बैटरी में इस्तेमाल होता है, कार की बैटरी में क्या इस्तेमाल होता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है, कौन सा एसिड इस्तेमाल होता है कार की बैटरी में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, सल्फ्यूरिक एसिड जो है कार की बैटरी में इस्तेमाल होता है, सल्फ्यूरिक एसिड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दुधारू पशुओं में कैल्शियम की कमी से कौन सा रोग होता है? दुधारू पशुओं में जो है कैल्शियम की कमी से कौन सा रोग होता है? तो यहाँ पे चार दे रहे हैं, चार ऑप्शन है, तो चारों ऑप्शन में सही आंसर आपको क्या होगा? सही आंसर होगा आपका option number A, milk fever होता है, ठीक है। दुधारू पशुओं में कैल्शियम कमी से जो है मिल्क फीवर नामक रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये समान अर्थ ही बोल रहा है निकालने के लिए, समान अर्थ वाला पर्यायवाची शब्द बोला है निकालने के लिए। तो यहाँ पे अतुल दिया हुआ, अतुल का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो चार ऑप्शन दिया हुआ, चारों ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा? अतुल का पर्यायवाची शब्द चार ऑप्शन में, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, अद्वितीय, अद्वितीय इसका आंसर होगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है कल्लोल। कल्लोल का जो है पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो बयालीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, लहर। ठीक है, लहर, कल्लोल का पर्यायवाची शब्द जो होगा वो लहर होगा। अब यहाँ पे बोल रहा है विलोम शब्द निकालने के लिए, विलोम शब्द चुनने के लिए, तो यहाँ वक्र दिया, वक्र का विलोम शब्द क्या होगा? वक्र का विलोम शब्द होगा ऑप्शन नंबर ए, सीधा। ठीक है, सीधा होगा, वक्र का विलोम विलोम शब्द सीधा। उसके बाद ज्येष्ठ दिया है, ज्येष्ठ का विलोम शब्द क्या होगा? कनिष्ठ, कनिष्ठ, तो ये होगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, कनिष्ठ। उसके बाद सघन का बोल रहा है, सघन का विलोम शब्द बोल रहा है, इसका ऑप्शन नंबर बी होगा विघन। ठीक है, सघन का जो विलोम शब्द होगा वो होगा विघन। ठीक है, विघन। देख लिया, अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे एक वाक्य दिया हुआ, इसका एक वर्ड में आंसर देना है। तो ये दिया हुआ है छियालीस का, जो डर के बल चलता हो उसको क्या बोलेंगे? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, डगर। जो डर के बल चलता हो उसको डगर बोलेंगे। अगला है अनुचित ढंग से प्राप्त किया गया लाभ, अनुचित ढंग से प्राप्त किया गया लाभ उसको क्या बोलेंगे? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अपलाभ, उसको अपलाभ बोलेंगे। अगला क्वेश्चन है, तो ये खाली जगह को भरने के लिए है, काव्य के डैश में कवि अपने इष्ट देव की स्तुति करता है। तो यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है, सही आंसर आपको बताना है। तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मंगलाचरण। ठीक है, काव्य के मंगलाचरण में कवि अपने इष्ट देव की जो है स्तुति करता है। यहाँ पे अगला देखिए, अगला खाली जगह को भरने के लिए क्या है, तो किसी भी वाक्य में शब्दों के डैश में बहुत सावधानी बरतनी चाहिए। किसी भी वाक्य में शब्दों के प्रयोग, शब्दों के प्रयोग में बहुत सावधानी बरतनी चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इस समय हमारे देश पे कई प्रकार के अंतर्राष्ट्रीय क्या है, डैश है, तो क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया, सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, ऋण। ठीक है, इस समय हमारे देश पर कई प्रकार के अंतर्राष्ट्रीय ऋण हैं, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा।
दोस्तों अब मैथ का क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। मैथ का क्वेश्चन है, एक वस्तु को बनाने की सामग्री जो है और श्रम और ऊपरी व्ययों में जो है तीन अनुपात चार अनुपात दो के अनुपात में विभाजित की जाती है। यदि सामग्री की कीमत जो है तैंतीस पॉइंट सिक्स जीरो रुपया है तो वस्तु की कीमत बोल रहा है क्या होगा। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, मेरे से पहले आप लोग इसका आंसर निकालिए क्या होगा। तो यहाँ देखिए वस्तु का कीमत पूछ रहा है और उसमें जो मटेरियल लगा है, जो व्यय लगा है, जो पैसा लगा है और जो मजदूरी लगा हुआ है, लेबर कॉस्ट जो लगा हुआ है, टोटल मिला के जो बोल रहा है क्या होगा। तो यहाँ पे जो है सामग्री जो है मटेरियल कॉस्ट दिया हुआ है उसका वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है। अनुपातिक राशि हम लोग x मान लेते हैं तो थ्री एक्स बराबर हमको दिया हुआ है तैंतीस पॉइंट सिक्स जीरो, ठीक है। तो x बराबर क्या हो जाएगा, तीन से ये कट जाएगा, वन वन टू जीरो हो जाएगा, x बराबर हो जाएगा ग्यारह दशमलव टू जीरो। और वस्तु का कॉस्ट क्या हो जाएगा, वस्तु का कॉस्ट हो जाएगा three x plus four x plus two x, ये वस्तु का कॉस्ट हो जाएगा चार तीन सात दो नौ, नाइन एक्स हो जाएगा। तो वस्तु का कॉस्ट क्या हो जाएगा, एक्स का वैल्यू हमको निकल गया नाइन गुना ग्यारह दशमलव दो जीरो, ठीक है। नौ दूना अठारह, जीरो एट और वन, ग्यारह नौ निन्यानवे, वन हंड्रेड, हंड्रेड एक सौ रुपया अस्सी पैसा इसका आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, 48 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत गति से चलने वाली एक रेलगाड़ी जो है 6 घंटा 30 मिनट में यात्रा तय करती है। 180 किलोमीटर दूरी पार करने के बाद जो है गति जो है 33 किलोमीटर प्रति घंटा कर दी जाती है, तो उसी यात्रा में जो है कितना समय लगेगा, ये क्वेश्चन बोला जा रहा है। तो यहाँ पे जो है टोटल डिस्टेंस हम जी निकालते हैं, टोटल डिस्टेंस क्या होगा, तो ये होगा आपको यहाँ पे देखिए टाइम दिया हुआ है, एवरेज औसत औसत स्पीड दिया हुआ है, स्पीड दिया हुआ है, तो हम लोग यहाँ पे टोटल डिस्टेंस हमको निकल जाएगा। तो छः घंटा तीस मिनट है, तो छः घंटा का तीस मिनट को हम लिख सकते हैं छः प्लस एक बटे दो घंटा हो गया, गुना हो जाएगा ये अड़तालीस से, ये डिस्टेंस निकल जाएगा। तो छः दूना बारह एक तेरह बटे दो हो जाएगा, गुना अड़तालीस हो जाएगा, ये चौबीस से कट जाएगा, तेरह गुना चौबीस कितना होगा, तीन सौ बारह किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आप बोला जा रहा है 180 किलोमीटर दूरी पार करने के बाद जो है गति 33 किलोमीटर पर घंटा हो जाती है। इसीलिए जो है कुल समय हमको निकालना है, कुल समय टोटल टाइम निकालना है। क्या है ये तो एवरेज था, अब टोटल टाइम यदि हम निकालते हैं तो क्या होगा, देखिए 180 किलोमीटर जो है दूरी जो है वो 48 किलोमीटर पर घंटा के चाल से चल रही है, उसके बाद जो है उसके बाद का जो डिस्टेंस है वो 33 किलोमीटर प्रति घंटा से चल रही है, यही क्वेश्चन में बोला जा रहा है। तो यहाँ पे 180 बट्टे हम लोग 48 करेंगे, प्लस हमको यहाँ टोटल डिस्टेंस पता है, तो 180 के बाद कितना डिस्टेंस था, तो 312 माइनस एक सौ अस्सी हो जाएगा, यहाँ पे बटे कितना हो जाएगा, बटे 33 हो जाएगा। बस इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपको कट जाएगा चार, ये कटेगा आपको पंद्रह, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग करते हैं इसको पंद्रह बटे चार, ये घटाकर हो जाएगा आपको प्लस एक सौ बत्तीस बटे तैतीस, ये आपको चार से कट जाएगा। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, पंद्रह बटे चार प्लस चार हो जाएगा, चार चौके सोलह, पंद्रह सोलह कितना हो जाएगा, इकतीस बटे चार हो जाएगा, बराबर ये हो जाएगा सात पॉइंट सेवन फाइव, मतलब सात घंटा पैंतालीस मिनट, ये आपका आंसर आएगा सात घंटा पैंतालीस मिनट। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा, जिसका जिसका ए आया होगा उसका सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम पंद्रह प्राकृत अंकों का औसत क्या होगा जिसे पांच से विभाजित करने पर शेष एक रह जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर क्या होगा? देखिए संख्या क्या होगा, पहले संख्या क्या बोला जा रहा है, पंद्रह प्राकृत प्राकृत संख्या है जो पांच से विभाजित करने पे औसत एक बच जाता है। तो पहला संख्या छह होगा, पांच से विभाजित करेंगे तो पांच और एक शेष रह जाएगा, उसके बाद पांच नौ दस एक ग्यारह हो जाएगा। इसी तरह से जाएंगे हम आगे तो लास्ट क्या होगा, पंद्रह पचे पचहत्तर एक छिहत्तर हो जाएगा, तो ये लास्ट संख्या होगा। तो एपी सीरीज में है यहाँ पे, तो औसत औसत निकालना हमको, अभिष्ट औसत यदि हम निकालते हैं, यहाँ पे औसत बोल रहा है तो क्या होगा, first term last term by two, ठीक है, बेरासी बटे दो, इकतालीस इसका आंसर आएगा। ठीक है, इकतालीस से कट जाएगा ये, इकतालीस इसका आंसर आएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर होगा।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टीवी निर्माता प्रति नौ हजार नौ सौ रुपये की दर पर दो टीवी बेचता है। उसने जो है पहले पे दस परसेंट लाभ कमाया और दूसरे पर दस परसेंट हानि उठाई, निवल हानि या लाभ क्या होगा। देखिए इसमें क्या होता है, यदि कोई भी वस्तु है, दो वस्तु बेचा जाता है, एक पे यदि सेम परसेंटेज में लाभ होता है और सेम परसेंटेज में यदि हानि होता है, इसमें हानि ही होता है। ठीक है, दोनों का यदि हम करेंगे लाभ या हानि, उस वस्तु टोटल यदि लाभ या हानि निकालने बोलेगा तो हानि ही होगा। ठीक है, हानि होगा। और यदि परसेंटेज में बोल रहा है कितना परसेंटेज का हानि होगा, तो उसके लिए एक फॉर्मूला होता है पी स्क्वायर बटे हंड्रेड, इतना परसेंट का उनको हानि होगा। पी स्क्वायर मतलब हो गया सेम परसेंटेज में दे दिया जा रहा है तो वही सेम परसेंटेज होगा, दस का स्क्वायर हो जाएगा बटे हंड्रेड हो जाएगा, यहाँ सौ बटे सौ हो जाएगा, मतलब एक परसेंट का इनको हानि हुआ है, एक परसेंट। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, ऑप्शन नंबर सी। देखिए अगला क्वेश्चन है, पचास का आठ सौ साठ परसेंट प्लस आठ सौ साठ का पचास परसेंट किसके बराबर है। तो बहुत इजी क्वेश्चन आपको निकालना है। देखिए निकालते हैं, तो पचास गुना आठ सौ साठ बटे हंड्रेड हो जाएगा प्लस आठ सौ साठ गुना पचास बटे हंड्रेड हो जाएगा, कट गया कट गया कट गया कट गया, ये हो जाएगा पाँच गुना छियासी प्लस पाँच गुना छियासी, तो दो बार है तो दो गुना पाँच गुना छियासी मतलब दस से गुना कर देंगे तो आठ सौ साठ हो जाएगा। ये आपका आंसर हो जाएगा option number C, option number C इसका आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक रेलगाड़ी जो है चौवन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही है, तो 120 मीटर लंबी रेलगाड़ी 130 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लगेगी।
तो यहाँ पे देखिए स्पीड जो दिया हुआ है वो किलोमीटर पर घंटा में, उसको हम लोग बदलेंगे मीटर पर सेकंड में। तो चौवन किलोमीटर पर आवर को हम यदि लिखेंगे चौवन गुना, इसको लिख सकते हैं, इसको पाँच बटे अठारह से यदि मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये मीटर पर सेकंड में हो जाएगा। अठारह तिया चौवन, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह मीटर पर सेकंड ये स्पीड हो गया अब। और यहाँ पे टोटल डिस्टेंस जो दिया हुआ है, टोटल डिस्टेंस जो दिया हुआ है 120 प्लस 130 मतलब 250 मीटर डिस्टेंस है। अब यहाँ पे हमको टाइम निकालना है, टाइम निकालना है तो 250 बटे पंद्रह हो जाएगा, ठीक है, 250 बटे पंद्रह, पंद्रह तो पाँच तिया पंद्रह, पच्चीस पच्चीस, तो ये होगा पचास बटे तीन। यहाँ पे इसको यदि सॉल्व करेंगे तो ये आपको आएगा सोलह पूर्णांक दो बटे तीन, सोलह पूर्णांक दो बटे तीन इसका आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिल्ली और जयपुर जो है 403 किलोमीटर दूरी पे है। एक एक्सप्रेस बस जो है प्रातः पाँच बजे दिल्ली से जयपुर के लिए रवाना होती है और 60 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति से चल रही है। दूसरी डिलक्स बस जो है उसी समय जयपुर से दिल्ली के लिए रवाना होती है, ठीक है, और चौसठ किलोमीटर प्रति घंटे गति से चल रही है। दोनों बसों बसों की जो है कितनी दूरी पे मिलेगी, दोनों बसें जो है कितनी दूरी पे मिलेगी, ठीक है। तो मान लेते हैं एक्स घंटे पे जो है, एक्स घंटे के बाद जो है दोनों बस मिलेगी, ठीक है, दोनों बस मिलेगी, दोनों बस आपस में मिलेगी, मिलेगी, ठीक है। यहाँ पे हम टोटल डिस्टेंस हमको दिया हुआ है और स्पीड भी दिया हुआ है दोनों बस का, तो हमको इस तरह से प्रश्नानुसार हो जाएगा, प्रश्नानुसार देखिए तो ये हो जाएगा आपको x घंटे के बाद बोला जाए तो x, x गुना सिक्सटी प्लस चौसठ गुना x बराबर हो जाएगा 403 के, ठीक है। इसीलिए x बराबर हो जाएगा यहाँ पे दोनों को जोड़ दीजिए 403 बटे एक सौ चौबीस हो जाएगा। इसीलिए जो है बस जो है बस के आपस में मिलने
आपस में मिलने की अभीष्ट दूरी अभीष्ट दूरी वो दिल्ली से, दिल्ली की तरफ से, दिल्ली से कितना हो जाएगा यहाँ पे? देखिए ये तो हमको टाइम पता चल गया और हमको दिल्ली की तरफ से देखना है। यहाँ पे हम लोग गुना कर देंगे, साठ गुना चार सौ तीन बटे एक सौ चौबीस, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो आपको आएगा एक सौ पंचानवे किलोमीटर, ठीक है, एक सौ पंचानवे किलोमीटर इसका आंसर आएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी।
देखिए अगला क्वेश्चन है, एक बैंक जमा राशि पर प्रथम वर्ष के लिए पाँच परसेंट, दूसरे वर्ष के लिए छह परसेंट, तीसरे वर्ष के लिए दस परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज देता है। यदि जमा राशि तीसरे वर्ष के अंत में बारह हजार दो सौ तैंतालीस रुपया है तो प्रारंभिक जमा राशि कितनी होगी? ठीक है, तो मूल राशि यदि हमको निकालना है, मूल राशि तो ऐसे निकलेगा बारह हजार दो सौ तैतालीस गुना हंड्रेड बाय एक सौ दस, ठीक है, फिर हो जाएगा एक सौ बटे एक सौ छः, फिर गुना हो जाएगा एक सौ बटे एक सौ पाँच। इस तरह से करेंगे तो हमको मूल राशि निकल जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पहले हम लोग प्रीवियस में लेके दस परसेंट का जो है दस परसेंट पहले हटाएं, फिर छः परसेंट हटाए, फिर पाँच परसेंट हटाए, उसका मूल लेते गए लेते गए, यहाँ पे फाइनल में उसका फाइनल मूल आ जाएगा आपको। तो ये आपको आएगा, इसको कल आप सॉल्व कीजिएगा तो ये आएगा दस हजार। ठीक है, इसको सॉल्व कीजिएगा तो इसका आंसर आएगा दस हजार। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि x बराबर one point seven five, y बराबर जीरो पॉइंट फाइव तो four x square plus four x y plus y square का मान निकालना है। तो इसको इस तरह से निकालते हैं। देखिए four x square plus four x y plus y square, देखिए ये टूट के एक छोटा सा टर्म में आ जाएगा तो इजी वे में आपको निकल जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं टू एक्स का स्क्वायर लिख सकते हैं into two into two x y plus y square, ये हो जाएगा टू एक्स प्लस वाई का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें वैल्यू पुट कर देते हैं, दो गुना one point seven five plus y का वैल्यू कितना है जीरो पॉइंट फाइव का स्क्वायर, ये हो जाएगा सत्रह नौ चौंतीस एक पैंतीस three point five plus zero point five मतलब फोर हो जाएगा। फोर का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा सोलह, इसका आंसर आ जाएगा सोलह। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। माइनस टू और two x square minus x plus k बराबर जीरो का मूल है तो के का वैल्यू निकालने बोल रहा है। तो एक मूल दिया हुआ है तो वैल्यू x के जगह वैल्यू पुट कर देंगे माइनस टू, तो के का वैल्यू हमको निकल जाएगा, बहुत ईजी है। दो गुना माइनस दो का square minus minus two plus k बराबर जीरो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दो गुना चार प्लस चार हो जाएगा गुना चार मतलब आठ हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस तो प्लस दो हो जाएगा प्लस के बराबर जीरो, तो के बराबर कितना हो जाएगा माइनस दस, के का वैल्यू माइनस दस आपको आएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है x plus one by three बराबर जो है रूट थ्री दिया हुआ है, ठीक है, तो x power चौबीस प्लस x power अठारह का वैल्यू निकालना है। इसीलिए देखिए हम निकालते हैं एक्स क्यू प्लस वन बटे एक्स क्यू यदि निकालते हैं तो क्या होता है, एक्स प्लस वन बटे एक्स का whole cube minus three into x बटे वन बटे x into x plus one by x हो जाएगा। मतलब यहाँ पे ये फॉर्मूला यूज किया गया है, ए क्यू प्लस बी क्यू बराबर क्या होता है, ए प्लस बी का whole cube minus three A B into A plus B. ये जो फॉर्मूला होता है इसी पे यहाँ पे लिया गया है। अब वैल्यू यहाँ पे पुट करना है तो x one x plus one बटा एक्स का वैल्यू कितना दिया है रूट थ्री, तो रूट थ्री का whole cube minus three into ये तो कट गया थ्री, और यहाँ पे हो जाएगा रूट थ्री, तो यहाँ हो जाएगा three root three minus three root three, तो ये आ जाएगा जीरो, मतलब इसका वैल्यू जो हो गया जीरो हो गया। तो उसी तरह से हम लोग यहाँ पे x twenty four plus x पर पावर अठारह को निकालेंगे तो यहाँ पे x twenty one common ले सकते हैं और यहाँ पे हो जाएगा एक्स क्यू प्लस वन बटे एक्स क्यू, ठीक है, ये हो जाएगा। तो यहाँ पे एक्स ट्वेंटी वन गुना जीरो मतलब जीरो इसका आंसर आएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर आएगा जीरो। देखिए क्वेश्चन है पी बराबर एक सौ दो, तो यहाँ पे जो इक्वेशन है इस पे जो है वैल्यू निकालने बोल रहा है। तो यहाँ पे यदि हम वैल्यू निकालेंगे तो बहुत ज़्यादा लंबा कैलकुलेशन हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसको सॉल्व करने के लिए देखिए इसको इसको पहले सॉर्ट करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पे देखते हैं p p square minus six p plus बारह लिखें, ठीक है। यहाँ पे देखिए p cube minus six p square plus बारह पी। देखिए एक फॉर्मूला होता है ए माइनस बी का होल क्यू का ए क्यू, ठीक है, minus three a square b plus three a b square minus b cube formula होता है। इसी पे हमको इसको ले जाना है। तो यहाँ पे करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे हम लोग आठ जोड़ते थे, आठ घटा देते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो इसको हम लोग इस टर्म में लिखते हैं, तो पी क्यू, ठीक है, पी क्यू माइनस यहाँ हो जाएगा three into p into two, ठीक है, प्लस यहाँ हो जाएगा Three into P into two का स्क्वायर और यहाँ हो जाएगा माइनस दो का क्यू प्लस आठ, ये हो जाएगा। यहाँ इस तरह से कर देते हैं, देखिए ये आपको फॉर्मूला में बैठ गया ए माइनस बी के होल क्यू पे, यहाँ हो जाएगा पी माइनस दो का होल क्यू प्लस आठ, यहाँ पी का वैल्यू कितना दिया हुआ है, एक सौ दो दिया हुआ है, बस इसको सॉल्व कर दीजिए। यहाँ पे यहाँ पे पी का वैल्यू रख दीजिए, तो पी का वैल्यू कितना है एक सौ दो माइनस दो का होल क्यू प्लस आठ, सौ का होल क्यू हो जाएगा प्लस आठ हो जाएगा, सौ का होल क्यू कितना हो जाएगा तो एक आई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, छः जीरो हो जाएगा यहाँ पे प्लस आठ, एक दो तीन चार पाँच आठ, इतना इसका वैल्यू आ जाएगा, दो दो चार एक पाँच आठ, तो ये ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Three A square B plus B square plus C square जो है बराबर A plus B plus C का स्क्वायर है, तो ए बी सी यदि शून्योत्तर हो तो वास्तविक संख्या क्या होगा। इसको इस तरह से निकालते हैं, three A square plus three B square plus three C square बराबर जो है, इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, A square plus B square plus C square plus two A B, ठीक है, plus two B C plus two C A होता है। इस तरह से इसको तोड़ के लिख सकते हैं। और यदि हम इसमें घटा देते हैं हो जाएगा two A square plus two B square plus two C square बराबर two A B plus two B C plus two C A. अब इसको इस साइड ले जाते हैं और एक टर्म में हम लिखते हैं, इसको लिख सकते हैं ए स्क्वायर, दो दो बार में डिवाइड कर दिए, A square minus two A B plus B square, फिर लिखते हैं B square minus two B C plus C square, फिर लिखते हैं C square minus two A C plus A square बराबर जीरो। इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं। ये हो जाएगा ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर बराबर जीरो। तब ऐसा कंडीशन है, यहाँ पे शून्योत्तर है, ए बी सी शून्योत्तर है, तो ए बराबर बी बराबर सी इसका आंसर आएगा, ए बराबर बी बराबर सी इसका आंसर आएगा। ठीक है, ए माइनस बी बराबर जीरो हो जाएगा, बी माइनस सी बराबर जीरो हो जाएगा और सी माइनस ए बराबर जीरो हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। टू आर बराबर H plus root under R square plus H square है, तो आर और एच का वैल्यू निकालने बोल रहा है। ठीक है, तो निकालते हैं इसको। टू आर बराबर जो है H plus root R square plus H square दिया हुआ है। क्या करते हैं, टू आर माइनस एच हो जाएगा यहाँ पे, और ये हो जाएगा R square plus H square. हम दोनों तरफ क्या करते हैं, वर्क कर देते हैं, स्क्वायरिंग करते हैं बोथ साइड। ठीक है,
स्क्वायरिंग बोथ साइड किए हैं तो यहाँ पे हो जाएगा चार R square plus H square minus जो हो जाएगा चार आर एच हो जाएगा, बराबर यहाँ पे हो जाएगा R square plus H square हो जाएगा। एच स्क्वायर यहाँ से कट गया, यहाँ थ्री आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा, इस साइड चल जाएगा फोर आर एच हो जाएगा, आर कट गया तो यहाँ पे आर एन एच का रेशियो जो हो जाएगा ये हो जाएगा चार अनुपात तीन, ठीक है, चार बटे तीन। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। एक्स प्लस वाई बराबर दिया हुआ है three root eight, x minus y बराबर दिया है रूट टू, तो eight x y into x square plus y square का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो इसको इस तरह सॉल्व करते हैं, एक्स प्लस वाई बराबर थ्री रूट एक्स हो गया, एट हो गया, और यहाँ पे दिया हुआ है एक्स माइनस वाई बराबर दिया हुआ है रूट टू। इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं, दो दूना चार दूना आठ, तो यहाँ पे दो बाहर आ सकता है, तो छः रूट टू हो जाएगा यहाँ पे। बस इसको सॉल्व कर लेते हैं, पहले जोड़ते हैं, ठीक है, जोड़ते हैं, कट जाएगा, टू एक्स बराबर हो जाएगा छः एक सात रूट टू, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा सात रूट टू बाई टू हो जाएगा। अब हमको y का वैल्यू निकालना है, तो इसमें y का वैल्यू निकल जाएगा, y बराबर हो जाएगा x माइनस रूट टू हो जाएगा, तो x के जगह कितना है seven root two by two minus root two, तो seven root two minus two root two बटे दो, मतलब फाइव रूट टू इसका आएगा, five root two by two आएगा y का वैल्यू। अब हमको जो निकालना है वैल्यू, अब हमको वैल्यू जो निकालना है वो निकालना है eight x y into x square plus y square का वैल्यू निकालना है। आठ गुना यहाँ हो जाएगा सेवन रूट टू बटे टू गुना five root two by two, और यहाँ पे हो जाएगा सेवन रूट टू बटे टू का square plus five root two बटे टू का स्क्वायर ब्रैकेट में। बस इसको सॉल्व कर लीजिए, ये हो जाएगा, कट जाएगा यहाँ पे चार दो, ये दो रूट टू रूट टू गुना हो जाएगा तो दो हो जाएगा, और सात पंचे पैंतीस तो चार गुना पैंतीस हो जाएगा। और यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं, देखिए यहाँ पे सात सत्ते उनचास और दो दो रूट टू रूट टू दो हो जाएगा, और यहाँ पे चार हो जाएगा, दो हो जाएगा, सात सत्ते उनचास बटे दो हो जाएगा यहाँ पे प्लस पच्चीस बटे दो हो जाएगा। देखिए इसको सॉल्व करते हैं, चार गुना पैंतीस और ये हो जाएगा आपका नौ पाँच चौदह और चार दो छः एक सात चौहत्तर,
सैंतीस हो जाएगा ये, ठीक है। तो इसको हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे तो ये आपको आ जाएगा इक्यावन अस्सी, इक्यावन अस्सी आपका आंसर आएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। देखिए अब इसको सॉल्व करना है, ये हो जाएगा आपको थ्री रूट एक सौ सैतालीस minus seven by three root one बटे थ्री माइनस रूट वन बटे सत्ताईस दिया हुआ है। इसको सॉल्व करना है तो सैतालीस को जो है हम लोग तोड़ेंगे, इसको इस तरह से लिख सकते हैं तीन गुना ये हो जाएगा सात का स्क्वायर गुना तीन लिख सकते हैं माइनस ये हो जाएगा आपको सेवन बाय थ्री रूट थ्री हो जाएगा माइनस वन बटे तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, ये भी थ्री रूट थ्री हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं तो इक्कीस रूट थ्री हो गया माइनस सेवन बटे थ्री रूट थ्री हो जाएगा माइनस वन बटे थ्री रूट थ्री, तो बस थ्री रूट थ्री आपका यहाँ पे एलसीएम हो गया और यहाँ पे हम लोग निकल निकल जाएगा तो एक सौ ये हो जाएगा नवासी माइनस सेवन माइनस वन और ये हो जाएगा आपको एक सौ इक्यासी बटे थ्री रूट थ्री। तो एक सौ इक्यासी है मगर थ्री रूट यहाँ पे मल्टीप्लाई है तो यहाँ पे थ्री रूट से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो यहाँ पे रूट थ्री रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दिए तो ये आपका आ जाएगा एक सौ इक्यासी रूट थ्री बटे तीन तिया नौ, ठीक है। तो ये आपका आंसर आएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है त्रिभुज एबीसी एक समकोणीय त्रिभुज है जिसका जो है कोण सी 90 डिग्री है। यदि सी डी जो है लंब ए बी पे है और बी सी स्क्वायर बराबर सोलह, सी ए स्क्वायर बराबर नौ, तो सी डी का वैल्यू बोल रहा है निकालने के लिए। तो त्रिभुज आपका इस तरह से समकोण त्रिभुज दिया हुआ है, ये 90 डिग्री है और ए बी सी त्रिभुज है। फिर बोल रहा है डी पे लंब है यहाँ पे, ठीक है, डी है और ये जो है 90 डिग्री है यहाँ पे बोला जा रहा है। और ये देखिए B C square C square, B C B C square और सी स्क्वायर दिया हुआ है, तो ए बी स्क्वायर क्या होगा, ए बी स्क्वायर हो जाएगा, ये हो जाएगा A C square plus B C square मतलब सोलह प्लस नौ, ये हो जाएगा आपको पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वैल्यू किसका निकालने बोल रहा है, सी डी का वैल्यू निकालने बोल रहा है, ठीक है, सी डी का वैल्यू निकालने बोल रहा है। तो यहाँ पे ए बी बराबर कितना हो जाएगा, ए बी बराबर हो जाएगा आपको पच्चीस है तो पाँच हो जाएगा, ए बी स्क्वायर पच्चीस है तो ए बी पाँच हो जाएगा, उसके बाद बी सी यदि सोलह है तो चार हो जाएगा और सी ए यदि नौ है तो तीन हो जाएगा। तो हम किसी भी त्रिभुज में समकोण त्रिभुज है तो उसका क्षेत्रफल यदि निकालते हैं क्या होता है, एक बटे दो आधार गुना ऊंचाई, एक बटे दो आधार कितना है इसका सी ए, सी ए कितना है तीन है, ऊंचाई कितना है इसका सी बी तो चार हो जाएगा। उसी तरह से हम त्रिभुज यदि इस त्रिभुज में ही लेते हैं और यहाँ पे यदि लंब है, इसको लंब मानते हैं तो क्या होगा, यहाँ पे हो जाएगा एक बटे दो आधार ए बी हो जाएगा, ए बी कितना दिया हुआ है, ए बी कितना है पाँच है और लंब कितना है, लंब निकालना है तो सी डी हो जाएगा, सी डी ये दो कट गया तो यहाँ पे सी डी कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार तिया बारह बटे पाँच, ठीक है, चार तिया बारह बटे पाँच इसका आंसर आएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। त्रिभुज के समतल में जो बिंदु त्रिभुज की भुजाओं से समान दूरी पर है उन बिंदुओं की संख्या कितनी होगी। त्रिभुज के समतल में जो बिंदु त्रिभुज की भुजाओं के समान दूरी पर है उन बिंदुओं की संख्या जो है कितनी होगी। देखिए चारों ऑप्शन में इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एक होगी, ठीक है, एक होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। त्रिभुज के शीर्ष लंबों के प्रतिच्छेद बिंदु को क्या कहते हैं। त्रिभुज के शीर्ष लंबों के प्रतिच्छेद बिंदु को क्या बोलते हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर आपको बताना है। उसको लंब केंद्र बोलते हैं, उसको लंब केंद्र बोलते हैं, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि एक त्रिभुज का परिकेंद्र एक भुजा पर पड़ता है तो त्रिभुज का लंब केंद्र किस पर पड़ेगा। इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एक शीर्ष पर, ठीक है, एक शीर्ष पर। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक त्रिभुज का परिकेंद्र और लंब केंद्र संपाती हो तो क्या होगा। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ, सही आंसर क्या होगा, सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, केंद्रक भी उसके साथ संपाती होगा, केंद्रक भी उसके साथ जो है संपाती होगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो दोस्त लो लाइक जरूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।